जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको बता दें कि आपके लेखपाल की जो वैकेंसी आ चुकी हैं 8000 प्लस वैकेंसी, ठीक है। उसके लिए हमने कहा था कि हिंदी और ग्रामीण परिवेश यानी कि ग्राम्य समाज का विकास, ये दोनों चीज़ हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जीके जीएस भी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आप लोग हमारे साथ जुड़े हैं उस विश्वास के साथ, तो उसको हम कायम रखेंगे। और आपको बता दें कि दोस्तों हमने हिंदी के तो क्लास बहुत पहले शुरू कर दी थी, ठीक है। अगर आपने अभी तक हिंदी क्लास नहीं देखी तो ये हमने बैच बनाई है सम्पूर्ण हिन्दी Gyan Batch- 2022 के नाम से। आप प्ले लिस्ट में जाएंगे तो वहां मिल जाएगा। और दोस्तों हमने ग्रामीण परिवेश की बना दी, ग्रामीण परिवेश लेखपाल 2022 के नाम से, तो दोनों की हमने प्ले लिस्ट बना दी है, एक एक क्रम में वीडियो लगती रहेंगी। तो दोस्तों हमने आज, तो आप लोग देखिए एक बार जरूर जाइए प्ले लिस्ट पर और ये हिंदी का भी देखिए। हिंदी में हम बहुत ही अच्छे से एकदम बेहतरीन ढंग से सभी एग्जाम को लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज हम आपको ग्रामीण परिवेश के बारे में बताने वाले हैं। देखिए जो अगर बात ग्रामीण विकास या फिर ग्राम्य समाज विकास की आती है दोस्तों, आपको पता है आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं तो लेखपाल किससे जुड़ा होता है, गांव से, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों एक इसमें अलग सा होता है ग्राम्य समाज एवं ग्रामीण विकास, है ना, मतलब गांव का विकास कैसे किया जाए, गांव का समाज कैसे होता है, तो ये सब चीजें लेखपाल को आनी चाहिए। इसीलिए दोस्तों एक अलग सा ये टॉपिक दिया जाता है लेखपाल के पेपर में, ठीक है। तो ये ग्रामीण प्रवेश दोस्तों आपको लेखपाल और वीडियो के पेपर में भी काम आएगा। तो दोनों एग्जाम की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आप इसको पढ़ सकते हैं। और आपको बता दें दोस्तों ये हम हैंड राइटिंग से लिखेंगे, लिखे हुए नोट से पढ़ाएंगे दोस्तों। इससे आपका फायदा भी होगा कि दोस्तों आपको ये टेलीग्राम पे इसकी पीडीएफ भी डाल देंगे। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Gyan RBL ऑफिशियल, दोस्तों यहाँ से आप ये पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज ये हमारी पहली क्लास है, आज इसकी हम श्री गणेश कर रहे हैं। आप लोग हमें फीडबैक दीजिएगा क्या क्लास ये अच्छी लगी, अगर अच्छी लगती तो इसको हम दोस्तों बहुत ही सुचारू रूप से और अच्छे ढंग से आपको एक चीज बता दें कि अगर आप पढ़ते हैं दोस्तों तो शायद ही कोई क्वेश्चन बाहर जाएगा, यानी कि हम इतने अच्छे ढंग से इसको कवर करेंगे। इसके अलावा दोस्तों जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरा तो हम दोस्तों थर्टी क्वेश्चन के मॉडल पेपर भी लेकर के आएंगे आप लोगों के सामने। और दोस्तों कम्युनिटी टैब पर दोस्तों हम क्वेश्चन भी डालते रहते हैं, आप उससे भी विजिट करते रहिएगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं लेखपाल। लेखपाल होता क्या है दोस्तों, आपको पता होगा कि लेखपाल क्या करता है दोस्तों, राजस्व को बटोरता है, ठीक है। गांव में जो राजस्व होता है दोस्तों उसका एक समझ सकते हैं अधिकारी होता है, ठीक है, राजस्व को बटोरता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लेखपाल के बारे में जानते हैं दोस्तों। लेखपाल को ही क्या बोलते हैं, पटवारी। देखिए आपको पता हो राजस्थान में अभी भी पटवारी कहते हैं, अभी भी वैकेंसी आती है पटवारी की जगह निकली राजस्थान में, तो आप लोग सुनते होंगे, ठीक है। पटवारी देखिए पहले सब पूरे भारत में पटवारी कहते थे, लेखपाल कहीं नहीं कहते थे, ठीक है। इसका पुराना नाम पटवारी है। आपको बता दें कि लेखपाल को ही पटवारी भी कहते हैं, पटेल भी कहा जाता है और कारनाम अधिकारी भी कहते हैं, और कहीं कहीं पे दोस्तों सान बोगरू के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये लेखपाल को ही कहे जाते हैं, ठीक। तो याद रखेंगे ये पटवारी के सारे नाम थे, ठीक है। लेखपाल तो दोस्तों अपने उत्तर प्रदेश में कहा जाता है। अब देखिए क्वेश्चन ये बनेगा, ये याद रखेंगे कि पटवारी दोस्तों किसके शासनकाल से चला आ रहा। सबसे पहले पटवारी का प्रयोग कहाँ हुआ था? तो दोस्तों याद रखेंगे पटवारी प्रणाली का प्रारंभ दोस्तों सर्वप्रथम शेरशाह सूरी, आपको पता होगा शेरशाह सूरी वही शेरशाह सूरी हैं जिनका युद्ध दोस्तों हुमायूं के साथ हुआ था। हुमायूं को उन्होंने दो बार भगाया था ना, आपको पता होगा। और इन्हीं की मृत्यु शेरशाह सूरी वही हैं जिनकी दोस्तों मृत्यु कालिंजर के किले में हुई थी। कहाँ? कालिंजर के किले। अब देखिए ये क्वेश्चन आपसे छोड़ के जाएंगे कि यह कालिंजर का किला किस जिले में स्थित, क्योंकि उत्तर प्रदेश से संबंधित, तो ये चीज आप बताएंगे। कालिंजर किला किस प्रदेश में स्थित है, सॉरी उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित, तो वो आप बताएंगे, ठीक है। तो शेरशाह सूरी के समय से ही इसका पटवारी पद चला आ रहा। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि पटवारी पद दोस्तों कहां से आ रहा है, किसके शासनकाल से, तो शेरशाह सूरी के शासनकाल से। आपको बता दें कि दोस्तों शेरशाह सूरी के बाद मुगल सम्राट जो हैं अकबर थे, ठीक है। उन्होंने दोस्तों इसको बहुत बढ़ावा दिया, ठीक है, मतलब इस पटवारी पद को भी उन्होंने भी रखा और अच्छा खासा इसको बढ़ावा दिया। उसके बाद दोस्तों ब्रिटिश शासनकाल में भी थोड़ा सा मामूली सा परिवर्तन इसमें किया गया, परंतु दोस्तों ये प्रणाली चलती रही, कौन सी? पटवारी वाली, ठीक है। तो ये चीज भी याद रखेंगे बहुत अच्छे से, क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा की दृष्टि से भी। और आगे चल के दोस्तों आपको याद रखना है कि सन उन्नीस सौ अठारह, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, सन उन्नीस सौ अठारह में सभी गांवों में सरकार के प्रतिनिधि के रूप में पटवारी यानी लेखपाल नियुक्त किए गए। दोस्तों क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि किस सन में दोस्तों देश के मतलब सभी गांवों में, ठीक है, सभी गांवों में दोस्तों सरकार के प्रतिनिधि के रूप में लेखपाल या पटवारी को नियुक्त किया गया दोस्तों, तो वो सन कौन सा था? उन्नीस सौ अठारह, ठीक है। और आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में पहले इसको लेखपाल को पटवारी ही कहते थे। आपको बता दें जब उत्तर प्रदेश में चौधरी चरण सिंह द्वारा दोस्तों लेखपाल को हटा करके दोस्तों पट, सॉरी पटवारी को हटा करके पटवारी का पद खत्म करके दोस्तों लेखपाल कर दिया गया उनको, ठीक है। तो याद रखेंगे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि किसने पटवारी का को लेखपाल में बदल दिया दोस्तों, तो किसके समय में? तो दोस्तों चौधरी चरण सिंह का बहुत बड़ा योगदान था इस कार्य को करने में, ठीक है। तो दोस्तों ये लगभग उन्नीस सौ बावन के आसपास इन्होंने ऐसा कारनामा किया था। तो याद रखेंगे कि लेखपाल का नाम पटवारी किसने रख दिया, तो दोस्तों किसने रख दिया? चौधरी चरण सिंह ने दोस्तों, ठीक है। तो ये ये चीज भी याद रखेंगे, उन्होंने लेखपाल को हटा करके दोस्तों एकदम से निरस्त करके दोस्तों पटवारी पद का, पटवारी को हटा करके दोस्तों लेखपाल पद का सृजन किया था, ठीक है। चलिए अब दोस्तों एक चीज बता दें आपको कि लेखपाल जो होता है दोस्तों वो राजस्व उपनिरीक्षक होता है। उपनिरीक्षक समझते हैं ना, उपनिरीक्षक, राजस्व उपनिरीक्षक यानी कि सब इंस्पेक्टर होता है, सब इंस्पेक्टर होता है, ठीक है, सब इंस्पेक्टर होता है। लेखपाल को हम राजस्व का सब इंस्पेक्टर कहते हैं। चलिए थोड़ा सा हम पद देखते हैं दोस्तों, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट हैं और आपके जानकारी के दृष्टि से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखिए, एक होता है आमीन का पद। क्या अमीन जिसको बोलते हैं, अमीन बोलते हैं दोस्तों, इसकी वैकेंसी बहुत समय पहले आई थी, तब से देखी नहीं गई है। तो एक पद होता है दोस्तों अमीन। अमीन जानते क्या होता है भैया? ये घर घर जाता है, घर घर जाता है और कर की वसूली करता है। आपको पता होगा कि जो भी गांव के कर होते हैं, जैसे कि नहर का जानते होंगे, नहर हो गया, या फिर दोस्तों सरकारी नलकूप होता है, सरकारी नलकूप होता है क्या, सरकारी नलकूप जिसको हम ट्यूबवेल बोलते हैं, ठीक है, नलकूप होता है दोस्तों, वो घर घर जाता है और दोस्तों सभी से क्या करता है, ये कर वसूलता है भैया कि आपके नहर का कला कराया है इतना हुआ है, इतना आप जमा करिए, ठीक है, नलकूप का कराया है, या फिर जो भी कर होते दोस्तों गांव संबंधित, वो कर घर घर जाकर कौन वसूलता है, तो अमीन वसूलता है, ठीक है। ये लेखपाल छोटा होता है, ये समझ लीजिए ये क्या है, पुलिस है, ठीक है, ये उप निरीक्षक है, ठीक, निरीक्षक है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इससे बड़ा पद होता है लेखपाल, ठीक है, लेखपाल होता है। लेखपाल दोस्तों ये राजस्व उपनिरीक्षक होता है, इसको राजस्व उपनिरीक्षक बोलते हैं। और दोस्तों यही चीज समझिएगा, यही एक आपके लिए मेन होता है। और आपको बता दें लेखपाल दोस्तों गांव या हल्का का प्रमुख होता है दोस्तों, याद रखेंगे एक हल्का डिसाइड क्या आता है दोस्तों, ठीक है, क्या होता है, हल्का डिसाइड क्या आता है। वो देखिए राजस्व वृत्त में कई सारे हल्का होते हैं, हल्का में बांटा था, और उस हल्के का प्रमुख कौन होता है या फिर गांव का प्रमुख कौन होता है, तो लेखपाल होता है। ये चीज आप याद रखेंगे, ठीक है। और इसे दोस्तों राजस्व उपनिरीक्षक का पद होता है, तो याद रखें हमें इसी के बारे में पढ़ना है। मगर दोस्तों अब देखिए इससे बड़ा अधिकारी कौन होता है, देखिए राजस्व लेखपाल से बड़ा अधिकारी कौन होगा, तो kanon go होगा। कौन होगा, kanon go. देखिए ये राजस्व उपनिरीक्षक है मगर ये राजस्व निरीक्षक है। क्या है, राजस्व निरीक्षक है दोस्तों। कानून गो के अंतर्गत कई लेखपाल आते हैं। आपको बता दें ये राजस्व वृत्त का अधिकारी होता है, राजस्व वृत्त का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। क्या, राजस्व वृत्त का दोस्तों मुख्य अधिकारी कौन होता है, kanon go होता है। आपको बता दें कई सारे गांव जो हैं या हल्का हैं दोस्तों वो राजस्व वृत्त के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे बिल्कुल अच्छे से, क्या दोस्तों, बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है, कि दोस्तों क्या होता है राजस्व वृत्त, ठीक है। राजस्व वृत्त का मेन कौन होता है दोस्तों, kanon go होता है, ठीक है, याद हो गया होगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों। अब देखिए कान, आ, kanon go के बाद कौन सा पद आता है दोस्तों, आपको बता दें कि तहसील स्तर आती है, और तहसील में दोस्तों कौन होता है सबसे बड़ा, तो दोस्तों tehsildar. और यहाँ पे कहीं कहीं दोस्तों देखिए नायब tehsildar और tehsildar होते हैं दोनों दोस्तों, ठीक है। अब देखिए कहीं कहीं पे नायब tehsildar नहीं होता, tehsildar ही होता है, तो याद रखेंगे, ठीक है। ये तहसील स्तर का देखिए क्वेश्चन जब बनेगा कि नायब tehsildar के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें ये सबसे छोटा न्यायिक पद होता है। दोस्तों आपको बता दें जब दो चीजों में किसी जमीन का लफड़ा हुआ, किसी चीज का लफड़ा हुआ, तो उसमें दोस्तों ये अपना न्याय दे सकता है कौन, नायब tehsildar. तो क्वेश्चन याद रखेंगे, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे छोटा न्यायिक पद कौन होता है, न्याय सुनाने वाला सबसे छोटा पद कौन होता है, तो वो होता है नायब tehsildar, ठीक है। नायब tehsildar दोस्तों ये tehsildar तहसील में बैठता, ठीक है। तो नायब tehsildar क्या होता है, सबसे छोटा न्यायिक पद, याद रखेंगे बिल्कुल अच्छे से। और दोस्तों tehsildar के बारे में बात बता दें आपको, तो तहसील स्तर पर राजस्व एकत्रित करने वाला सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है, tehsildar होता है, ठीक है। tehsildar क्या होता है कि तहसील स्तर पर राजस्व को एकत्र करने वाला सबसे बड़ा अधिकारी होता है, जिसे हम tehsildar कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों अगर बात कर लें सबसे छोटा पद जो न्यायिक पद होता है दोस्तों, मतलब न्याय सुनाने वाला सबसे छोटा पद कौन सा होता है, तो वो होता है नायब तहसीलदार। और दोस्तों ये तहसील में बैठते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों एक होता है उपसंभाग। उपसंभाग का दोस्तों प्रमुख कौन होता है? एसडीएम, ठीक है। इनसे ऊपर कौन होते हैं? एसडीएम होते हैं, जिसको उप जिलाधिकारी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उप जिलाधिकारी। उसके बाद दोस्तों जिला होता है और जिले का प्रमुख होता है जिलाधिकारी, जिसको हम DM बोलते हैं। और यहां से क्वेश्चन क्या बनेंगे ये आप समझिए, क्या बनेंगे दोस्तों यहां से क्वेश्चन ये आप समझिए। देखिए पूछेगा कि जिला का, जिला स्तर पर राजस्व इकट्ठा करने वाला सबसे बड़ा अधिकारी कौन है, तो आप बताएंगे जिलाधिकारी। देखिए जिला स्तर पर राजस्व इकट्ठा करने वाला सबसे बड़ा अधिकारी कौन है, तो जिलाधिकारी। देखिए जिलाधिकारी दो दो, इसको दो दो चीजें कही जाती है। पहला कलेक्टर भी कहते हैं, देखिए कलेक्टर लिख दिया, कलेक्टर लिख लेना, ठीक है, इसको कलेक्टर कर लेना, तो इसको कलेक्टर भी कहते हैं, जिला कलेक्टर, ठीक है। और दोस्तों जिला अधिकारी भी कहते हैं। देखिए उसमें आपने देखा होगा, ठीक, सूर्यवंशम में, ठीक है, हीरा लाल की जो बहू थी ना, वो क्या बन गई थी, कलेक्टर ना, तो वही चीज कलेक्टर DM को बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए जब क्वेश्चन पूछेगा कि भैया राजस्व इकट्ठा करना, जिले का सबसे बड़ा राजस्व अधिकारी कौन होता है, जब राजस्व की बात करेगा तब आप जिला कलेक्टर बोलेंगे, ठीक, कलेक्टर मतलब कि राजस्व इकट्ठा करने वाला सबसे बड़ा अधिकारी कौन है जिले का, तो जिला कलेक्टर बोलेंगे। और दोस्तों अगर पूछे आपसे कि जिले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी, जब प्रशासन की बात करेंगे तब आपको जिला अधिकारी बताना है, तब आप कलेक्टर नहीं बताना, नहीं तो गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर राजस्व इकट्ठा करेगा तो कौन होगा, कलेक्टर होगा, जिला कलेक्टर होगा। अगर दोस्तों प्रशासन की बात करेगा तो सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी कौन होगा, तो जिला अधिकारी होगा, ठीक है। तो ये चीज समझ सकते हैं। चलिए हम एक बार दोबारा बता दें। देखिए जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या होता है, जिला अधिकारी। अब देखिए जिले में कई सारे उपसंभाग होते हैं और उपसंभाग का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होगा, एसडीएम होगा। अब एक उपसंभाग को दोस्तों कई सारे तहसील में बांटते हैं और तहसील में मेन कौन होता है, नायब तहसीलदार और tehsildar होता है दोस्तों, जिसमें tehsildar तहसील का सबसे बड़ा राजस्व इकट्ठा करने वाला पद होता है और नायब tehsildar दोस्तों सबसे छोटा न्यायिक पद होता है जो कि न्याय सुना सकता है। अब देखिए एक तहसील दोस्तों कई सारे राजस्व वृत्त में बांटते हैं, जिसका मेन कौन होता है, मुख्य कौन होता है, kanon go, kanon go दोस्तों, ठीक है, kanon go, ठीक है, इसे राजस्व उप निरीक्षक निरीक्षक कहते हैं, ये राजस्व निरीक्षक का पद होता है। और दोस्तों राजस्व वृत्त को दोस्तों कई सारे हल्का में बांटा जाता है, कई सारे गांव में बांटा जाता है, हल्का में बांटा जाता है, और उस हल्के का प्रमुख कौन होता है, लेखपाल होता है, जिसे हम राजस्व उप निरीक्षक कहते हैं। और दोस्तों सबसे छोटा पद कौन सा होता है, अमीन का होता है, जो घर घर जाकर के दोस्तों आपसे पैसों की वसूली करता है, ठीक है। तो ये आप बिल्कुल अच्छे समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी हुई होगी दोस्तों, I hope. अब देखिए इसका जो दूसरा पार्ट है, आप लोग कहते हैं तो दोस्तों दूसरा पार्ट हम लेकर आएंगे जिसमें हम लेखपाल के कार्य क्या होते हैं, ठीक है, और खसरा खतौनी और गिरदा जो भी चीजें हैं दोस्तों उनके बारे में हम बेहतरीन ढंग से वीडियो लेकर के आएंगे। ये आज हमारा समझ सकते हैं डेमो क्लास था, ठीक है, कि इस तरीके से हम आपको पढ़ाएंगे। और इसकी पीडीएफ के लिए दोस्तों आपको दोबारा बता दें कि हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है Gyan RBL ऑफिशियल, इसको ज्वाइन कर लीजिए, यहीं पर आपको पीडीएफ भी मिल जाया करेगी, ठीक है। वैसे आप क्लास देख लेंगे दोस्तों तो आपको दिमाग में बिल्कुल अच्छे से रट जाएगा, ठीक है। तो हमने जो दोस्तों क्वेश्चन आपसे किया कि शेरशाह सूरी की मृत्यु जो कालिंजर किले में हुई थी, कालिंजर किला दोस्तों किस जिले में स्थित है? ठीक है, कालिंजर किला किस जिले में स्थित है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और दोस्तों हमें आप आप लोगों को हमारी ये क्लास कैसी लगी हमें अवश्य बताइएगा और वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन करिएगा। Thank you, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।